तो देखिए बच्चों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि what is meant by ionization energy, write its value for hydrogen atom. Okay, हमसे पूछा जा रहा है बच्चों कि ionization energy का क्या मतलब है। तो देखो बच्चों, ionization energy होती क्या है? तो भाई ऐसा है, ionization energy क्या होती है? तो वो एनर्जी जो देने से कोई atom ground state से अपना एक electron बाहर कर देता है। मतलब मैं कह सकता हूं कि ionization is the amount of energy required. ये क्या होती है? ये है अमाउंट ऑफ एनर्जी, ठीक है, required to remove, to remove one electron from any atom from ground state. कहां से निकालना है एक electron को? ground state से, ठीक है। और ground स्टेट से जब किसी electron को बाहर निकालने के लिए हमको जो एनर्जी चाहिए वो एनर्जी कही जाती है कि ionization energy. ये हर सब्सटेंस के लिए, हर atom के लिए अलग-अलग होती है। जैसे यहां पर पूछा गया है हाइड्रोजन atom के लिए, फॉर हाइड्रोजन atom. तो बेटा हाइड्रोजन atom में क्या होता है कि हाइड्रोजन atom की अगर हम बात करें तो वैसे तो आपको पता होना चाहिए हाइड्रोजन लाइक atom की एनर्जी क्या होती है एनएच सेल में। अगर कोई electron एनएच सेल में है तो उसकी एनर्जी क्या होती है? ये होता है minus R H C Z square upon N square. जहां पर बच्चों जेड क्या होता है? जेड होता है एटॉमिक नंबर, एन होता है नंबर ऑफ सेल, ठीक है, एनर्जी लेवल, और आर होता है रेडबर्ग कांस्टेंट, एच होता है प्लैंक्स कांस्टेंट एंड सी होता है velocity of light. For hydrogen atom, hydrogen atom के लिए जेड की वैल्यू बच्चों वन होती है, और जब जेड वन होगा तो एन भी एक होगा, पहले ही सेल में होगा। तो ground state में यानी कि हम बात करते हैं तो यहां लिखेंगे एनर्जी इन ground state.
तो ग्राउंड स्टेट में कितनी एनर्जी होती है electron के पास? ये होती है माइनस आर एच सी, बस इतनी होती है। और इसकी वैल्यू हो जाती है आर एस सी की जब वैल्यू पुट करते हो भाई, जेड भी वन हो गया, एन भी वन हो गया, इसलिए वो चले गए, तो आर एस सी की जब हम वैल्यू पुट कर देंगे तो ये आती है thirteen point six electron volt. मतलब हाइड्रोजन atom की जो ग्राउंड स्टेट में एनर्जी है वो कितनी है? वो है thirteen point six electron volt. अब बच्चों ionization energy क्या है? ये तो electron की एनर्जी है हाइड्रोजन atom में ग्राउंड स्टेट में। तो इसका मतलब कि ionization energy क्या है? ये है वो the energy required to remove one electron. तो अगर एक electron को निकालना है तो उसको जो एनर्जी देनी पड़ेगी वो होती है ionization energy. Electron के पास इतनी एनर्जी ग्राउंड स्टेट में होती है, तो अगर electron की टोटल एनर्जी जीरो कर दी जाए तो वो आयनाइज हो जाएगा, मतलब वो अपने nucleus को छोड़ के बाहर भाग जाएगा। जो electron nucleus चारों तरफ घूम रहा है, जैसे हाइड्रोजन ना, तो उसमें होता है ना कि बीच में प्रोटॉन होता है एक, एक electron चक्कर मार रहा। अब इसको बाहर निकलने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए? जितनी निगेटिव है, अगर इतनी एनर्जी पॉजिटिव दे दी जाए तो टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी? जीरो, और वो electron बाहर निकल जाएगा। इसका मतलब ionization energy कितनी होगी? Ionization energy of hydrogen, ठीक, ये होगी बेटा plus thirteen point six electron volt. यानी कि हाइड्रोजन atom की जो ionization energy होती है वो कितनी होती है? वो होती है thirteen point six electron volt. क्यों? क्योंकि टोटल एनर्जी को electron की जीरो करना है और ग्राउंड स्टेट में electron की energy minus thirteen point six electron volt होती है। ठीक है, इसको फटाफट नोट कर लीजिए, ये हमारा आंसर हो गया।